Hello student, Ramratan study YouTube channel में आपका स्वागत है। हिंदी में आज हम पढ़ेंगे व्यंजन वर्णमाला। व्यंजन के बारे में हम बता चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे vyanjanon ka uchharan. इससे पिछले वाले वीडियो में हमने बताया है कि कुल व्यंजन कितने होते हैं और मूल रूप से व्यंजन कितने होते हैं। मूल रूप से व्यंजन होते हैं तैंतीस और कुल व्यंजन होते हैं उनतालीस। ये बातें हम पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से बता चुके हैं। आज जो मूल व्यंजन तैंतीस होते हैं उन मूल व्यंजनों का उच्चारण पढ़ेंगे कि उन मूल व्यंजनों जो तैंतीस व्यंजन मूल व्यंजन तैंतीस हैं उन व्यंजनों का उच्चारण किस तरह से होता है। अल्पप्राण कौन होते हैं, महाप्राण कौन होते हैं, अल्पप्राण क्या होता है, महाप्राण क्या होता है। इन सब चीज़ों को आज हम बहुत डिटेल से बहुत अच्छी तरह से, और आप विश्वास रखिए यहाँ आज एक class देखने से आपको सारे डाउट और एक बार में अच्छी तरह से क्लियर हो जाएंगे। बहुत अच्छे से समझ में आएगा, बहुत बढ़िया तरह से समझाएंगे आपको डायग्राम के हिसाब से, कभी कोई चीज़ रटनी नहीं पड़ेगी। तो आप वीडियो को ज़रूर पूरा देखें, है ना। तो देखिए जरा यहाँ पर कुल व्यंजन कितने हैं, थर्टी नाइन उनतालीस व्यंजन है, जिसमें स्पर्श व्यंजन कितने हैं ट्वेंटी फाइव, स्पर्श व्यंजन है पच्चीस, अंतस्थ व्यंजन है चार, या रा ला और वा। ऊष्म व्यंजन है चार, श स स और ह। द्विगुण व्यंजन दो हैं जो ड और ढ। अब देखिए जरा स्पर्श व्यंजन जो पच्चीस हैं, पच्चीस स्पर्श व्यंजन है, इन पच्चीस स्पर्श व्यंजनों का उच्चारण मुख के पांच भागों से उच्चरित होता है। देखिए कंठ से इन पच्चीस स्पर्श व्यंजनों का उच्चारण पांच स्थान मुख के पांच स्थानों से होता है। कंठ से, तालु से, मूर्धा से, दंत से और होठ से। कंठ से का वर्ग का उच्चारण होता है, तो इसके हम ट्रिक बताएंगे। का से कंठ और का से का वर्ग, का से कंठ और का से का वर्ग। कंठ से कंठ होता है यहाँ पर, कंठ से का वर्ग का उच्चारण होता है और का वर्ग के अंतर्गत का, ख, ग, घ और इंगा, इसको बोलते हैं इंगा। इसको क्या पढ़ेंगे हम, इसको पढ़ेंगे हम इंगा, सही उच्चारण करेंगे, ठीक है ना।
ता से होता है तालु, तालु और चा। देखिए तालु को समझेंगे हम ताला, हमें याद करना है तो देखो हम कैसे कराएंगे। तालु को समझेंगे ताला और चा से समझेंगे हम चाबी, ठीक है ना। यानी ताला और चाबी, तालु यानी ताला, चा से समझना चाबी। तो तालु यानी ताला, ताला को हम काय से खोलते हैं? चाबी से खोलते हैं। तो तालु से किस वर्ग का उच्चारण होता है? चा वर्ग का उच्चारण होगा। और चा वर्ग में चा, छ, ज, झ और या। अब एक चीज और समझिए, जो चा वर्ग है, जो चा, छ, ज और झ, चा वर्ग के इन चार वर्ण व्यंजन वर्ण, ये जो चार व्यंजन वर्ण हैं जिसमें हमने रेड निशान लगाया है, ये चार व्यंजन वर्ण स्पर्श के साथ साथ इनके उच्चारण करने में संघर्ष भी होता है। इसलिए जैसे चा, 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 चा तो हम बोल रहे हैं, तो चा के स्पर्श के साथ साथ संघर्ष भी हो रहा है। तो चा वर्ग के जो चार वर्ण हैं, चा, छ, ज, झ, इनको हम स्पर्श संघर्षी कहते हैं, ठीक है ना। और इसको बोलते हैं इया, इसको बोलते हैं इया, इया, ठीक है ना। तो तालु से चा वर्ग का उच्चारण होता है और चा वर्ग में चा, छा, जा, झा, ये तो स्पर्श संघर्ष हो गए और इसके अंदर यहाँ आता है। स्पर्श संघर्ष केवल चार ही आते हैं, एक, दो, तीन और चार। अगला आता है मूर्धा। तो मूर्धा को समझना मुंह, मूर्धा को समझना मुंह और टा को समझना टमाटर। टा को क्या समझेंगे? टमाटर। तो मुंह में वो क्या खाया था? टमाटर। मूर्धा को समझना मुंह, मुंह में क्या खाया था? टमाटर। मुंह में क्या खाया था? टमाटर। तो मूर्धा से किस वर्ग का उच्चारण होता है? टा वर्ग में। और टा वर्ग में कौन कौन से व्यंजन वर्ण आते हैं? टा, ठा, ड, ढ, ण, ठीक है ना। अगला आता है दंत। दंत से, दंत मतलब होता है दांत, दंत को समझेंगे दांत और ता को समझेंगे टीथ, टीथ यानी टीथ माने दांत। तो दांत का माने होता है टीथ में। दंत से, दांत से किसका उच्चारण होता है? तावर का, यानी दांत और ता को समझे टीथ, दांत टीथ, यानी दांत से किस वर्ग का उच्चारण होता है? ता वर्ग से, ठीक है। दंत से किस वर्ग का उच्चारण होता है? ता वर्ग से। और ता वर्ग में कौन कौन से व्यंजन वर्ण आते हैं? ता, था, द, ध और ना। इसको हम इसलिए आराम से समझा रहे हैं क्योंकि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यदि hindi varnmala में यदि देखा जाए तो इस वाले टॉपिक से आपका एक क्वेश्चन जरूर बनता है। ऐसा कोई एग्जाम नहीं होगा जिसमें हिंदी पूछी गई हो और हिंदी पूछी जाए और व्यंजन वर्णों से या उनके उच्चारण से कोई प्रश्न ना पूछा जाए। यहाँ से एक आध प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट बनता है, गारंटी से बनता है।
ठीक है। और यदि कोई प्रश्न बनेगा तो आज class जो समझा रहे हैं इसमें सारे टाइप के क्वेश्चन को हम कवर करेंगे, जिस तरह से वो पूछेगा या जिस तरह से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो दंत से यानी दांत से तावर्ग का उच्चारण होता है और तावर्ग में कौन से व्यंजन वर्ण आते हैं? ता, था, द, ध और ना आता है। अगला आता है होस्ट। होठ से समझना होठ, होठों पे पापा का नाम या परी का नाम था, अपने होठों पे परी का नाम था, परी बोले या पापा का नाम था, तो होठों से किस वर्ग का उच्चारण होता है? पा वर्ग का। और पा वर्ग में कौन कौन से आते हैं? पा, फा, बा, भ और मा। तो ये तो हमने समझे कि 25 स्पर्श व्यंजनों में किन किन व्यंजन वर्णों का उच्चारण कंठ से होता है, तालु से होता है, मूर्धा से होता है, दंत से होता है और होठ से होता है। अब <clears throat> इन 25 व्यंजन वर्णों को कंपन के आधार पर और वायु प्राण के आधार पर, इन 25 व्यंजन वर्णों को कंपन के आधार पर और प्राण वायु या उच्चारण प्रयत्न के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। तो देखिए जरा कैसे। तो सबसे पहले जरा समझना, इन 25 व्यंजन वर्णों में हमने स्पर्श जो 25 व्यंजन वर्ण हैं उसमें हमने नंबर डाल दिया 1 2 3 4 और 5 नंबर डाल दिया, 1 2 3 4 और 5। अब समझिए जरा, यहाँ पर 1 2 3 4 और 5, जो पहला वर्ग, पहला और दूसरा वर्ग है, पहले वर्ग और दूसरे वर्ग को फिर से सुनिए, पहले वर्ग यानी पहले वर्ग के ये पूरे वाले व्यंजन वर्ण, दूसरे वर्ग ये पूरे व्यंजन वर्ण, पहले वर्ग और दूसरे वर्ग को हम अघोष कहते हैं। क्या कहते हैं? अघोष व्यंजन वर्ण कहते हैं। तो अघोष व्यंजन के वर्ण के अंदर पहला और दूसरा आते हैं। पहला वर्ग और दूसरे वर्ग के पूरे व्यंजन किसके अंतर्गत आते हैं? अघोष व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। और अघोष व्यंजन के साथ साथ ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन कितने होते हैं? चार। देखिए ऊष्म व्यंजन चार होते हैं, सा सा सा। लेकिन अघोष व्यंजन के अंतर्गत ऊष्म व्यंजन के तीन आते हैं। कितने व्यंजन वर्ण आते हैं? तीन। तो पांच वर्ग हैं, एक दो तीन चार और पांच। और एक दो तीन चार पांच वर्ग हैं और पांच वर्ग में से शुरुआत के जो दो वर्ग हैं, शुरुआत के दो वर्गों को हमने बोला है अघोष, अघोष बोलते हैं, और इन्हीं दोनों वर्गों को हम क्या अघोष बोलते हैं। और ऊष्म व्यंजन भी किसके अंतर्गत आते हैं? अघोष। यदि पांच वर्गों में से शुरुआत के दो वर्ग, पहला और दूसरा, देखो नीले कलर से हमने लिखा है ये, ठीक है, ये वाली लाइन जो नीले कलर से हमने लिखा है मार्कर से, पहला और दूसरा वर्ग अघोष के अंतर्गत आता है, बाकी बचे तीन, बाकी कितने बचे? तीन। देखो पहला सॉरी तीसरा, चौथा और पांचवा, तीसरा, चौथा और पांचवा। बाकी जो तीन बचे हैं, लास्ट के जो तीन बचे, तीसरा, चौथा और पांचवा, इनको बोलते हैं घोष यानी सघोष। शुरुआत के दो वर्गों को पहला वर्ग ये वाले और दूसरा वर्ग ये वाले, पहले और दूसरे वर्ग को हम बोलते हैं अघोष, है ना। और अघोष के अंतर्गत हमारे ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन तीन आते हैं, सा, सा और सा, तीनों सा आते हैं। लेकिन ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं, चार होते हैं, तो हा अघोष के अंतर्गत नहीं आता है। तो पांच व्यंजन वर्ण, पांच वर्गों में से शुरुआत के दो वर्ग तो हो गए हमारे अघोष और लास्ट के तीन वर्ग हो गए हमारे घोष, या तो हम घोष बोलें और सघोष बोले, दोनों एक ही हैं। तो घोष और सघोष के अंतर्गत तीन चार पांच वर्ग आते, तीसरा वर्ग आता, तीसरे वर्ग के सारे व्यंजन बढ़ाएंगे, चौथे वर्ग के सारे व्यंजन वर्ण आएंगे और पांचवें वर्ग के सारे व्यंजन वर्ण आएंगे। वो किसके अंतर्गत आएंगे, घोष और सघोष के अंतर्गत। तो घोष और सघोष के अंतर्गत अंतस्थ व्यंजन भी आते हैं। अंतस्थ व्यंजन क्या होता है, या, वा, रा और ला। अब ये समझा हमने कि पांच वर्ग होते हैं, पांच वर्ग में से पहला वर्ग और दूसरा वर्ग होता है अघोष। इसके साथ साथ अघोष में ऊष्म व्यंजन भी आते हैं। ऊष्म व्यंजन होते हैं चार, लेकिन चार नहीं आते हैं, तीनों सा आते हैं, सा, सा और सा। अब पांच वर्ग में से शुरुआत के दो वर्ग तो हो गए अघोष, लास्ट के तीन वर्ग बचे, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये आते हैं घोष और सघोष के अंतर्गत आते हैं। इसके साथ साथ सघोष यानी घोष के अंतर्गत हमारे चारों के चार अंतस्थ व्यंजन आते हैं, या, रा, ला, वा, या, वा, रा, ला आता है। ठीक है, इसको हम पहले डायग्राम में हम समझा दें, फिर हम इसको हमने सारी चीज़ें बहुत अच्छे से लिखा है, तो आप अभी समझने पे ध्यान दीजिए, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सुनिए ताकि आपको एक बार में अच्छी तरह से याद हो जाए। तो शुरुआत के पांच वर्गों में से दो वर्ग तो हमारे घोष हो गए, लास्ट के तीन वर्ग हो गए हमारे, सॉरी दो, शुरुआत के दो वर्ग हमारे अघोष हो गए, लास्ट के तीन वर्ग हमारे घोष हो गए। ठीक है, और अघोष के अंतर्गत ऊष्म में आते, ऊष्म व्यंजन चार होते लेकिन हमारे तीन ही आते इसमें, और अंतस्थ व्यंजन चार होते, चारों के चारों घोष और सघोष के अंतर्गत आते हैं। इन्हीं स्पर्श व्यंजनों में हमने, अब सुनते जाना जरा बात को, शुरुआत के पहला देखिए जरा, इसमें हमने लिखा है, यहाँ पर देखें कि अगर हमारे देखें अल्पप्राण और महाप्राण, इन्हीं को हमने अल्पप्राण और महाप्राणों में बांटा गया। तो देखिए अल्पप्राण क्या होते हैं, सुना, ये पहला वाला हो तो ये अल्पप्राण, फिर दूसरे नंबर पे आता है महाप्राण, फिर ये आता है अल्पप्राण, फिर ये चौथा महाप्राण, फिर अल्पप्राण। तो आप मुझे बताइए अल्पप्राण में कौन कौन से आएंगे? अल्पप्राण से शुरुआत करेंगे, पहला अल्पप्राण, फिर महाप्राण, फिर अल्पप्राण, फिर महाप्राण, फिर अल्पप्राण। यानी एक अल्पप्राण जो हो गया, पहला अल्पप्राण है, ठीक है, अल्पप्राण पहला हो गया, अल्पप्राण तीसरा हो गया और अल्पप्राण पांचवा हो गया। यानी अल्पप्राण के अंतर्गत कितने वर्ग आते हैं? अल्पप्राण के अंतर्गत तीन वर्ग आते हैं और तीनों के एक से लेकर के पांच अंक डाले हैं हमने। अल्पप्राण के अंतर्गत तीनों विषम संख्याएं आती हैं, पहला, तीसरा और पांचवा, पहला, तीसरा और पांचवा। पांच वर्गों में से पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग, पांच वर्गों में से पहला वर्ग, तीसरा वर्ग, पांचवा वर्ग, यानी पहली विषम संख्या, विषम संख्या ये है, तीसरी विषम संख्या और पांचवी विषम संख्या। यानी अल्पप्राण के अंतर्गत एक वर्ग, तीसरा पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग आता है। किसके अंतर्गत आता है? अल्पप्राण के अंतर्गत। अगर देखिए पांच वर्गों में से पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग यदि अल्पप्राण के अंतर्गत आता है और अल्पप्राण के अंतर्गत अंतस्थ व्यंजन या रा ला वा भी आता है। अल्पप्राण के अंतर्गत पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग के साथ साथ इसमें अंतस्थ व्यंजन या रा ला वा भी आता है। अगर पांच वर्गों में से पहला और तीसरा और पांचवा वर्ग यदि अल्पप्राण है तो बच्चे कौन कौन से? दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा। यदि पांच वर्गों में से पहला, तीसरा, पांचवा यदि अल्पप्राण है तो बाकी बचे दूसरा वर्ग और चौथा वर्ग। दूसरा वर्ग और चौथा वर्ग हमने रेड मार्कर से लिखे, दूसरा और चौथा वर्ग हमारे क्या हो जाएंगे? महाप्राण हो जाएंगे। तो दूसरा और चौथा यानी जो हमारी सम संख्याएं हैं वो हमारी काय में आएंगे? हमारी वो आएंगे महाप्राण के अंतर्गत आएंगे। अब इसी प्रकार महाप्राण के अंतर्गत दूसरा वर्ग और चौथा वर्ग आता है। दूसरा वर्ग ये वाला, चौथा वर्ग ये पूरे व्यंजन बढ़ाते हैं। इसी के साथ साथ महाप्राण के अंतर्गत ऊष्म व्यंजन सा, सा, सा और हा चारों आते हैं। तो अब सुनिए जरा बात को, हमने बांटा है इसको 25 स्पर्श व्यंजनों को बांटा है हमने।
घोष, सघोष, घोष और सघोष और अघोषों में बांटा है। घोष और सघोष एक ही होता है, चाहे हम घोष बोले चाहे सघोष बोले, दोनों का नाम एक ही है, ठीक है। अघोष अलग हो जाता है। तो पहला वर्ग और दूसरा वर्ग और इसके साथ पहला वर्ग और दूसरा वर्ग हमारा अघोष में आता है और अघोष के अंतर्गत हमारे ऊष्म व्यंजन भी आते हैं। ऊष्म व्यंजन होते हैं चार, जिसमें से हमारे तीन आते हैं। अब बाकी बचे तीसरा, चौथा, पांच, जो हमारे घोष हो जाएगा या हम सघोष भी बोल सकते हैं। और सघोष के अंतस्थ व्यंजन या व राला भी आता है। अब आता है हमारा अल्पप्राण और महाप्राण। तो पहला, तीसरा और पांचवा, पहला, तीसरा और पांचवा हमारा अल्पप्राण आता है और अल्पप्राण के अंतर्गत हमारे चारों के चारों अंतस्थ व्यंजन आते हैं, या, रा, ला, वा आता है। अब बच्चे अगर हमारे पांच वर्गों में से पहला, तीसरा और पांचवा यदि यानी विषम संख्या हमारी अल्पप्राण के अंतर्गत है, तो बाकी बची दो संख्या दूसरी और चौथी। तो जी किसमें आएगा? दूसरा और चौथा वर्ग हमारा किसमें आएगा? महाप्राण के अंतर्गत आएगा। इसके और महाप्राण के अंतर्गत साथ साथ उसमें व्यंजन चारों के चारों किसमें आते हैं? महाप्राण के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए जरा बात को, इसको आइए हम और डिटेल से समझते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए, ये सबसे प्रत्येक वर्ग का, ये का वर्ग यानी प्रत्येक वर्ग का अंतिम वर्ण यानी पांचवा वर्ण, चा वर्ग का अंतिम यानी पांचवा वर्ग, टा वर्ग का अंतिम यानी पांचवा वर्ग, ता वर्ग का अंतिम यानी पांचवा वर्ग और पा वर्ग का अंतिम यानी पांचवा वर्ग, यानी इंगा, इया, अणा, ना और मा, ये पांचों के पांचों हमारे नासिक के कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? नासिक के कहला, नासिक बोले या इसी को हम बोलते हैं अनुनासिक। नासिक बोले इस वाले को, इस पांचों के पांचों व्यंजन वर्णों को हम नासिक के बोले या अनुनासिक। नासिक व्यंजन वर्ण क्या होते हैं? जिनका उच्चारण करते समय, जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय मुख, मुँह के साथ साथ नाक से भी हवा निकले, जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय हवा मुख के साथ साथ नाक से भी निकले, उन व्यंजन वर्णों को हम अनुनासिक या नासिक व्यंजन वर्ण कहते हैं। इनके उच्चारण में मुख से अधिक और नाक से कम हवा निकलती है। इन्हें, इन पांचों व्यंजन वर्णों को हम अल्पप्राण कहते हैं। ये हमारे काहे में आते हैं? अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं पांचों के पांच, और घोष और सघोष के अंतर्गत आते हैं। अगर टोटल स्पर्श व्यंजन होते हैं 25, उन 25 में से यदि हमारे पांच नासिक और अनुनासिक हैं तो बाकी बचे शेष निरुनासिक कहलाते हैं। निरुनासिक व्यंजन वर्ण वो होते हैं जिनका उच्चारण करते समय केवल हवा मुख से निकले या वायु मुख से निकले, वो हमारे निरुनासिक कहलाते हैं। 25 स्पर्श व्यंजनों में से यदि ये 5 अंतिम वर्ण नासिक हैं या अनुनासिक हैं तो बाकी बचे शीश शेष जो 20 व्यंजन वर्ण हैं वो निरुनासिक कहलाते हैं। ठीक है, और ये हमारे जो नासिक या अनुनासिक हैं ये हमारे अल्पप्राण और घोष यानी सघोष के अंतर्गत आते हैं। इनकी कुल संख्या कितनी होती है? 5, जो हमने लिख दिया इंगा, इया, अणा, ना और माँ। बाकी शेष बचे जो 20 वो निरुनासिक कहलाते हैं। इनका उच्चारण केवल मुँह से होता है या इनके उच्चारण में केवल हवा मुँह से निकलती है। इनकी कुल संख्या 20 है। अगर टोटल 25 है और 25 में यदि 5 ये निरुनासिक है तो बाकी शेष 20 हमारे, सॉरी जी अनुनासिक है तो बाकी शेष बचे 20 निरुनासिक कहलाएंगे। अब आता है, हमने यहाँ पर बहुत डिटेल से लिखा है, तो देखिए जरा अब होता क्या है। अब हमारी बात सुनो, अघोष होता क्या है? अघोष तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में, जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारी स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता है, स्वर तंत्रियां यहाँ होती कंठ में, इसको कंठ के, इसको कोमल तालब होता है, यहाँ पर कोमल तालब, और इसी को हम बोलते हैं स्वर तंत्रियां। यही स्वर तंत्रियों से इसको काकल्य भी बोलते हैं, यही स्वर तंत्रियों में या इसी को हम काकल्य भी बोलते हैं। यहाँ से हमारा हा का उच्चारण भी होता है। अभी आगे हम पढ़ाएंगे इसके बारे में बहुत डिटेल से, अंतस्थ ऊष्म व्यंजन और द्विगुण व्यंजन और संयुक्त व्यंजन को इस वीडियो के बाद हम बहुत डिटेल से एक एक टॉपिक पर बहुत डिटेल से चर्चा करेंगे। अभी तो केवल अभी हमने इन ऊष्म व्यंजनों के बारे में, सॉरी इन स्पर्श व्यंजनों के बारे में बहुत डिटेल से बताया है। तो अघोष क्या होते हैं? तो जिन अघोष होते क्या हैं? तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता है उन्हें हम अघोष कहते हैं। तो प्रत्येक वर्ग का हम बता चुके हैं, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा, और इसके साथ साथ ऊष्म व्यंजन कितने? 3। अभी हम इसमें बहुत डिटेल से बता चुके हैं, प्रत्येक वर्ग का पहला, पहला वर्ग और दूसरा वर्ग, और ऊष्म व्यंजन के कितने ऊष्म व्यंजन होते हैं? 4, लेकिन ऊष्म व्यंजन के 3। ऊष्म व्यंजन के यहाँ हा नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा? सा आएगा। ऊष्म व्यंजन के कितने? 3। ऊष्म व्यंजन के 3 होते हैं 4, सा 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 और हा। तो ऊष्म व्यंजन के केवल 3 व्यंजन किसमें आते हैं? हमारे अघोष में आते हैं। तो पहला वर्ग के 5 वर्ण, दूसरे वर्ग के 5 वर्ण। देखो पहले वर्ग में कितने हैं? 1 2 3 4 5। दूसरे वर्ग में 1 2 3 4 5। तो पहले वर्ग में 5 वर्ण हैं, दूसरे वर्ग में 5 वर्ण हैं, तो दोनों वर्ग में 10 हो जाएंगे और 3 उसमें व्यंजन के, तो टोटल कितने हो गए?
यदि आपसे पूछे कि कुल अघोष व्यंजन वर्ण कितने हैं तो आप कितना लगाओगे? तेरह। अगला आता है घोष और सघोष। तो घोष और सघोष देख लीजिए। तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारी स्वर तंत्रियों में कंपन होता है, इनमें कंपन नहीं होता है। तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्री, स्वर तंत्री यहाँ होता है कंठ के पास, तो जिन स्वर ऐसे व्यंजन वर्ण का उच्चारण करें कि हमारी स्वर तंत्रियों में कंपन होने लगे, तो उनको हम घोष यानी सघोष व्यंजन वर्ण कहते हैं। अब घोष और सघोष के अंदर क्या आता है? प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा। फिर से सुनिए, मैंने कहा प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा। इसके साथ साथ क्या आते हैं? अंतस्थ आते हैं, अंतस्थ आता है। इसके साथ साथ हमारा ऊष्म एक आता है। इसके साथ यहाँ पर हमारा ऊष्म हमारा एक आता है, वो होता है हा। यहाँ पर क्योंकि ऊष्म तो यहाँ अघो, यदि ऊष्म होते हैं टोटल चार, चार में से अगर तीन काय में आते हैं हमारे अघोष में आते हैं, तो बाकी बचा एक हा, वो हमारा काय में आएगा? घोष में आएगा, ठीक है ना। इसी हा को हमने क्या कहा, इसको काकल्य बोलते हैं। हा, हा का जो उच्चारण होता है हमारे स्वर तंत्रियों से होता है, यहाँ से हा का उच्चारण होता है, इसी को हम काकल्य बोलते हैं, आगे अभी पढ़ाएंगे। तो देखिए, तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्रियों में कंपन होता है उन्हें हम अघोष, सॉरी अघोष नहीं, उन्हें हम क्या कहते हैं? घोष या सघोष कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? घोष यानी सघोष कहते हैं। अब सघोष के अंदर प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा, और इसके साथ साथ अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं? चार, जो या, रा, ला और वा। इसके साथ साथ ऊष्म व्यंजन कहा, इसके साथ साथ दो गुण, इसके साथ साथ सुन लीजिए दो गुण, दो गुण में चाहे डा हो, जैसे देखो यहाँ पर डा हो, डा और चाहे ड़ा हो, डा हो चाहे ड़ा हो, चाहे ढा हो चाहे ढा हो, ठीक, इनका भी उच्चारण कैसे हो, किस में आते हैं? घोष और में आते हैं। और सारे के सारे सभी स्वर, सभी के सभी स्वर हमारे क्या होते हैं? सघोष होते हैं। तो सघोष के अंतर्गत या घोष या सघोष के अंतर्गत सुन लीजिए तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ग आता है। इसके साथ साथ अंतस्थ व्यंजन आते हैं, या रा लावा आता है। इसके साथ साथ ऊष्म व्यंजन का हा आता है हमारा घोष में। जो दो गुण व्यंजन है डा और ढा, और उनके बीच नीचे जो बिंदी लगी होती है, तो ये दोनों चाहे डा हो चाहे अड़ा हो, ठीक है, ये ढा हो चाहे ढा हो, इनका ये दोनों के दोनों दो गुण किस में आते हैं हमारे? घोष और सघोष में आते हैं। और सभी के सभी स्वर भी हमारे घोष और सघोष के अंतर्गत आते हैं। यदि इन सभी को प्रत्येक वर्ग में पांच होते हैं, तीसरे वर्ग में पांच वर्ण, चौथे वर्ग में पांच व्यंजन वर्ण और पांचवें वर्ग में पांच व्यंजन वर्ण और अंतस्थ व्यंजन में चार व्यंजन वर्ण और ऊष्म व्यंजन में एक व्यंजन वर्ण और दो गुण में दो व्यंजन वर्ण और स्वर में ग्यारह वर्ण होते हैं। अगर टोटल सभी को जोड़ लिया जाए तो तैंतीस हो जाएंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कुल घोष और सघोष व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है तो तैंतीस होती है। कौन कौन से होती है आप बहुत अच्छे से यहाँ से बता सकते हो। अगला आता है प्राणवायु या उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। सबसे पहले आता है अल्पप्राण और फिर का आता है महाप्राण। तो जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा है यहाँ पर अल्पप्राण और महाप्राण। तो अल्पप्राण क्या होता है कि जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु यानी हवा, श्वास वायु अल्प मात्रा में बहुत कम निकले, या ऐसे व्यंजन वर्ण जिनके उच्चारण में हमारी सांसें ना फूले, उनको उनका उच्चारण बहुत आसान तरीके से कर सकें। जैसे कि यदि हम बोलें का वर्ग हमारा कैसा है, अल्पप्राण है, तो यदि हम बोले का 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 वर्ग का या का व्यंजन वर्ण का उच्चारण हम बहुत देर तक कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए इनके उच्च का के उच्चारण में या का व्यंजन वर्ण के उच्चारण में हमारी सांसें नहीं फूलती हैं, है ना, यानी श्वास वायु बहुत कम निकलती है, ठीक है, इसलिए इसका उच्चारण देर तक कर सकते हैं, इसीलिए अल्पप्राण। लेकिन यदि वही हम चीज़ खा को बोलें, खा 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 खा, तो हम खा व्यंजन वर्ण को हम ज़्यादा देर तक उच्चारण नहीं कर सकते हैं, इसलिए खा वाला यानी दूसरा वाला होगा जो हमारे महाप्राण के अंतर्गत आता है। तो I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि अल्पप्राण और महाप्राण होते क्या हैं। इसलिए पहला और तीसरा और पांचवा, यदि इन पहले तीसरे और पांचवें व्यंजन वर्णों का यदि हम उच्चारण करें तो इनके उच्चारण में हमारी जो वायु है, जो अंदर से वायु जो निकलती है या श्वास हमारी कम फूलती है या, ठीक है ना, और बाकी दूसरे वर्ग के व्यंजन वर्णों का उच्चारण करें और चौथे वर्ग के व्यंजन वर्णों का उच्चारण करें, यदि इन व्यंजन वर्णों का यदि हम उच्चारण करते हैं तो हमारी सांसें फूलने लगती है, इसलिए इसको हमने महाप्राण कहा। तो आइए, तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु अल्प मात्रा में बहुत कम निकले हैं उसे अल्पप्राण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का मैंने बताया, प्रत्येक वर्ग का पहला और तीसरा और पांचवा, यानी विषम संख्या है, पहला तीसरा पांचवा वो हमारे अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं। इसी के साथ अल्पप्राण के अंतर्गत हमारे क्या आते हैं, अंतस्थ व्यंजन आते हैं यारा अलावा, और इसी के साथ साथ अल्पप्राण के अंतर्गत सभी स्वर आते हैं। हाँ, घोष में जो देखो घोष में है जो चीज़ें, वही चीज़ हमारी काय में है, अल्पप्राण में। सुनते जाना जरा बात को। तो सभी स्वर आते हैं हमारे काहे में आते हैं, अल्पप्राण में। इसके साथ साथ दो गुण जो डा और आ, डा और आ, ढा नहीं आ रहा है यहाँ पर, देखिए ध्यान से रखना इस चीज में, जो हमारे दो गुण व्यंजन दो हैं।